Hello friends, welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरह से आप प्रोफेशनली वोकल साउंड कर सकते हैं, जो भी आपने रिकॉर्ड किया हुआ है, कौन कौन से स्टेप है जो मैं फॉलो करता हूँ और किस तरह से मैं अपने वोकल को ट्रीट करता हूँ, जो भी मेरे पास वोकल्स आते हैं या रिकॉर्डेड होते हैं, किस तरह से मैं स्टार्टिंग टू एंड तक कौन कौन से इफेक्ट यूज़ करता हूँ, किस तरह से मैं ट्रीट करता हूँ, किस तरह से एनालाइज करता हूँ वोकल को और किस तरह मैं समझता हूँ कि वोकल में क्या क्या कमियाँ हैं। ऐसे नहीं कि प्लगइन डालता रहूँ डालता रहूँ डालता रहूँ। तो इस ये वीडियो एडवांस होने वाली है और इसमें third party maximum third party plugins का यूज़ होने वाला है। तो पिछली वीडियो मैंने बनाई थी तो वो थी स्टॉक प्लगइन पे, वो आप जाके देख सकते हो। तो स्टॉक प्लगइन से किस तरह से आप अच्छा साउंड करवा सकते हो अपने वोकल को। तो बातें कम काम ज़्यादा, चलिए फिर शुरू करते हैं। तो ये तरीका जो मैं ऑल टाइम जो भी मैं प्रोडक्शन करता हूँ, जब भी मैं मिक्सिंग करता हूँ वोकल्स की, तो यही चीज़ें मैं अप्लाई करता हूँ, किस तरह से एनालाइज करता हूँ वोकल को। तो वीडियो को पूरी देखना और जो नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो चैनल को और आगे इस तरह की वीडियो आती रहेगी। तो शुरू करते पहले वोकल को एनालाइज करते हैं कि किस तरह का साउंड कर रहा है बीट के साथ।
कोई नहीं सुनते। आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना। बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर।
तो काफ़ी अच्छी तरह से रिकॉर्ड है वोकल है। तो ये वोकल मैंने रिकॉर्ड किया है लुइड के फोर फोर्टी प्योर से। तो कोई भी माइक आपके पास हो सकता है, तो इससे काफ़ी अच्छे तरीके से रिकॉर्डेड वोकल हो रखा है ये। तो सबसे पहले मैं एनालाइज करूँगा वोकल को, मैंने एनालाइज किया तो इसमें मेरे को क्या चीज़ नोटिस में आ रही है कि जो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी इसमें ढाई सौ से तीन सौ से पाँच सौ या छः सौ के आसपास जो फ्रीक्वेंसी है उसमें काफ़ी बॉक्स की तरह साउंड करा है। उसको मैं पहले क्लियर करने की कोशिश करूँगा। पहले सोलो सुनते हैं वोकल को।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना। बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता।
तो इस वोकल्स में जो हाइज है थोड़ी हार्शनेस भी मेरे को सुनाई दे रही है और थोड़ा सा जो बॉक्स की तरह साउंड कर रहा है तीन सौ से लेकर छः सौ के आसपास, तो उसको भी मैं क्लियर करूँगा। तो किस तरह से मैं अप्रोच करता हूँ, तो ये पहले एनालाइज मैंने वोकल को किया है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सर्जिकल जो होता है ना EQ लूँगा। तो मैं सबसे पहले कौन सा EQ लेता हूँ, प्रो क्यू। मैं जो पैरामेट्रिक ई क्यू थ्री मैं इसका यूज़ भी करता हूँ और मैं यहाँ पर प्रो क्यू का यूज़ करूँगा क्योंकि ये डायनेमिक्स EQ है तो डायनेमिक्स को कंट्रोल करता है, तो इसको मैं लूँगा, ठीक है। तो आप सेम सेटिंग सेम तरीके का जिस तरह का मैं कर रहा हूँ वो सेम स्टॉक प्लगइन से भी आप कर सकते हो। क्या क्या इसके काम है वो भी मैं बताऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, लो रंबल इसे कट करूँगा, वोकल को एनालाइज करूँगा।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जा।
जैसा आपको यहाँ पर दिख रहा है तो ये वाली फ्रीक्वेंसी अपने को ज़रूरत ही नहीं है, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिकॉर्डेड है।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ
तो इसको क्या करूँगा मैं यहाँ से इसको काटने की कोशिश करूँगा। सेम आप प्रो क्यू से भी, सॉरी उससे जो आपका पैरामेट्रिक ई क्यू है उससे भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको लो कट करूँगा कम से कम जहाँ तक मेरा जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है वोकल की वहाँ तक, ठीक है।
जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज ही तो जलते हैं, बंदों के नाम लेके रोज ही।
ठीक है, मैंने इतना कट कर दिया इसको, ज़्यादा हार्श भी नहीं कट करना, क्योंकि क्या होता है कई बार आपकी जो वोकल्स की जो रेंज होती है, नीचे की बेस टोन होती है, वो भी इसमें होती है, वो कट हो जाती है, आपका वोकल थिन हो जाता है।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करें।
जैसे मैंने इस तरह का हार्श इस तरह का लिया मैंने ये स्लोप, ठीक है, तो इससे क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा पतला जैसा सुनाई दे रहा वोकल।
आए है बाबे अभी।
कई बार क्या होता है, आपकी एनर्जी जो वोकल की है वो कई बार इधर भी होती है, तो इसलिए इस तरह का कट आप दे सकते हो उसमें। नेक्स्ट चीज़ क्या होगा, मैं एनालाइज करूंगा वोकल को इस तरह, इस जगह पे मेरे को सुनाई दे रहा है कि 300 से 400 बॉक्स की तरह साउंड कर रहा है, उसको पहले रिपेयर करेंगे, ठीक है, किस तरह करना है।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना,
तो देखो यहाँ बॉक्स की तरह टोटली साउंड कर रहा है, तो यहाँ मैं क्या करूँगा, यहाँ डायनेमिक EQ का यूज़ करूँगा, ठीक है, ये डकिंग के लिए आप नॉर्मली भी कर सकते हो, नॉर्मली यहाँ से इसको नीचे की ओर करूँगा, ठीक है।
आए है बाबे।
तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं दो या ढाई डीबी तक जाऊँगा, इससे ज़्यादा नहीं जाना आपने, ठीक है, नहीं तो पतला होता रहता है आपका वोकल। थोड़ा सा आपने इसको ट्वीक करना है प्रोफेशनली। आपको जब भी आप वोकल मिक्सिंग की वीडियो देखोगे प्रोफेशनली इसी तरह थोड़ा थोड़ी ट्वीक करते हैं, ज़्यादा वोकल को छेड़ते नहीं है।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना।
तो मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा जो इसका शेल्फ है इसको थोड़ा सा बैंड को थोड़ा सा नैरो से वाइडन करने की कोशिश करूँगा, ठीक है, ताकि वो पूरी मतलब उतना पूरी फ्रिक्वेंसी ना काटे, थोड़ा सा हल्का इसको डिप दे।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से।
बंद करके देखता हूँ।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
तो जैसे मैंने देखो इसको कट किया, मैं इसको डायनेमिक्स भी बना सकता था, तो मैं क्या करूँगा, इसको डायनेमिक EQ भी बना सकता हूँ यहाँ से इस तरह से, ठीक है, ढाई तीन डीबी का। जब जब वो फ्रीक्वेंसी आए तब तब डक करे, ठीक है, दो ढाई डीबी का गेन यहाँ पर रिडक्ट करूँगा मैं,
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है।
ठीक है। फटाफट इस तरह से मैं सारी फ्रीक्वेंसी, तो इसमें आपने ध्यान से टाइम लेना है, इस तरह नहीं जल्दी जल्दी करना है, ठीक है, आपके कान ट्रेंड तभी हो गए। क्योंकि देखो मैं ये क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे को पता है जो मेरी एनर्जी है वोकल की काफ़ी ज़्यादा इस जगह पे बहुत ज़्यादा विजिबल है, आपको दिखाई दे रही होगी। यहाँ पर इसको मतलब रिपेयर करने की ज़रूरत है, देखना आपने।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोल।
जैसे आपको ग्राफ दिख रहा होगा यहाँ इस इतने से इतनी जगह पे, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा मेरी फ्रीक्वेंसी ऊपर की ओर बूस्ट है, क्योंकि जो वोकल का टेक्सचर है जिस बंदे ने गा रखा है उसकी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और बूस्ट है, जो वोकल का टेक्सचर है वो इतने फ्रीक्वेंसी पे है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा ट्रीट करूँगा क्योंकि काफ़ी बेकार फ्रीक्वेंसी भी यहाँ रिकॉर्डेड हो रखी है, ठीक है।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये
तो यहाँ पर भी काफ़ी है, तो इसको मैं इस तरह से डक करूँगा नीचे, ठीक है।
आए हैं बावे अभी बहुत।
तो इसको थोड़ा सा मैं इस तरह का स्लोप लूँगा इसको, ठीक है, ज़्यादा नहीं काटूंगा।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने
साथ में आपने क्या करना है, साथ में मिक्स के साथ भी इसको सुनना है, ठीक है, किस तरह का साउंड कर रहा है। तो इसको मैं यहाँ ले जाता हूँ और पूरा मिक्स एक साथ चलाता हूँ ज़रा किस तरह का साउंड कर रहा है,
कोई नहीं सुनते। आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही
ठीक है। तो अच्छा साउंड कर रहा है, तो इसको मैं फिर से सोलो करूँगा। अब जाऊँगा, ये होगी अपनी बॉक्स वाली साउंड यहाँ से रिपेयर, ठीक है, काफ़ी हद तक। अब नेक्स्ट मैं जाऊँगा, नेक्स्ट जगह जाऊँगा मैं, इसको वापस जाता हूँ प्रो क्यू में। ध्यान से देखना आपने, फिर आपने बीच में लेक्चर छोड़ देता हो। तो ये प्रोफेशनली जो मेरा तरीका है, मैं किस तरह से आराम आराम से क्या क्या चीज़ें इसमें फिक्स करनी है वो मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ। वीडियो लंबी हो सकती है पर पूरी देखोगे तो एक बार समझ आओगे, नेक्स्ट टाइम से आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ आएगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ मेरे को क्या इसमें सुनाई दे रही है, जो विस्लिंग वाली साउंड है, नाक वाली साउंड, वो भी काफ़ी सुनाई दे रही है मेरे को छः सौ से ऊपर ऊपर, ठीक है, दो हज़ार के आसपास, ठीक है।
आए हैं बावे अभी बहुत।
तो मैं इस तरह से वापस नॉच लूँगा। तो आप इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाके भी सुन सकते हो ताकि आपको क्लियरली सुनाई दे, ठीक है। तो यहाँ भी काफ़ी नेज़ल वाली साउंड सुनाई दे रही है। तो जैसे ही आप हाई फ्रीक्वेंसी पे जाओगे तो इसका जो शेल्फ है, जो ये बैंड है ना, ठीक है, इसका क्यू है जो, उसको आप टाइट कर सकते हो, ठीक है।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हम।
जैसे जैसे आप इससे मतलब 800 900 से ऊपर ऊपर जाओगे तो आप इसको टाइट कर सकते हो इसका क्यू, ठीक है।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना,
नेक्स्ट जल्दी जल्दी से करेंगे।
आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फर्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज बंदों के नाम लेके आए हैं बावे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फर्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो।
थोड़ा थोड़ा इधर लग रहा है पर आपने ध्यान ध्यान पूर्वक सुनना है, ठीक है। इसको ज़्यादा ऊपर ले जाके फिर आपको अच्छे से सुनाई देगा, ये भी आपने ध्यान रखना। जितना आप इसका क्यू टाइट करके ऊपर ले जाओगे, हाइज में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, नेज़ल वाली साउंड होती है, हार्शनेस होती है, उसको रिपेयर करना ध्यान से सुन सुन के।
है।
तो इधर भी है। तो इस तरह से धीरे धीरे आपने एक या दो डीबी का डिप देना है, ठीक है।
आए है बाबे अभी बहुत।
जब मेरे पास जो ये वोकल रिकॉर्डेड है वो Home Studio पे रिकॉर्डेड है, ठीक है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा तीखी साउंड रिकॉर्डेड है, क्योंकि जब आप बिना ज़्यादा ट्रीटेड रूम पे रिकॉर्ड करते हो तो काफ़ी चीज़ें इसमें रिकॉर्डेड हो जाती है, ठीक है, इस वाले हिस्से पे, ठीक है। अब
आए है बाबे अभी बहुत कुछ।
अब यहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट रिपेयर कर दिया। अब जाएंगे हाइज की तरफ, ठीक है। पाँच छः हज़ार से ऊपर ऊपर जो एसिस वाली साउंड होती है, हार्शनेस, इसमें आपको सुनाई दे रही हो नहीं, खराश की तरह साउंड, वो छः पाँच हज़ार से ऊपर ऊपर थे, उसको भी थोड़ा आप यहाँ से रिपेयर कर सकते हो, फिर आप उसके बाद डी एस एल लोगे, ठीक है। यहाँ देखो व्हीसल की तरह साउंड कर रहा है, इसको और टाइट करूँगा मैं। छोटी छोटी चीज़ें होती है तो इसमें आप ध्यानपूर्वक इसको देखोगे और समझोगे तब आपको समझ आएगा।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना हम।
और ये ध्यान रखना है, आप जब आप हाइज हज़ार से ऊपर को जाओ तो थोड़ा सा क्यू टाइट करना है, और जो कटिंग होगी आपकी, जो आपने फ्रिक्वेंसी काटनी है वो माइनस चार तक आप जा सकते हो, फाइव डी बी तक जा सकते हो, जिस हिसाब से आपके पास वोकल है, कितना हार्श है, ठीक है।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना। आए है बाबे अभी।
और लूँगा मैं।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना हम।
तो देखो यहाँ पर जो ये देखो कितनी हार्श फ्रिक्वेंसी है, नौ हज़ार से लेकर आठ हज़ार, नौ हज़ार और दस हज़ार के आसपास ये फ्रीक्वेंसी आपको मिलेगी, जो खराश वाली होगी, बहुत ही तीखी होगी, चुभेगी, उसको आपने यहाँ पर कट करना है। इसको मैं थोड़ा चार जी बी तक कट करूँगा। देखो बहुत ही तीखी साउंड है, तो इसको मैं इस तरह से थोड़ा ज़्यादा कट करूँगा, उसको क्यू, क्यू थोड़ा सा टाइट करूँगा।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क।
ज़्यादा नहीं जाना आपने, बहुत ही ख़राब आपने जो आपका वोकल है वो लगेगा।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना।
तो एक बार इसको ऑफ करते, पहले किस तरह का वोकल था,
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले।
देखो ऑन करके अब
आए है बाबे अभी बहुत कुछ करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं।
थोड़ा सा मेरे को जो रंबल है वो अभी भी सुनाई दे रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, जो रंबल है इसका वो रिपेयर करूँगा। यहाँ पर मेरे को ना थोड़ा सा रंबल सुनाई दे रहा है, काफ़ी बेस रंबल है जो, ठीक है। इस तरह से आप एनालाइज करना है। तो यहाँ पर मैं पहले इसको क्यू इस तरह से लूँगा, अब सुनूंगा।
तो जैसा आपको सुनाई दे रहा होगा, यहाँ देखो किस तरह रंबल आपको सुनाई दे रहा है। तो यहाँ पर ये भी फ्रीक्वेंसी कट करने की ज़रूरत है, ठीक है। मैं हल्का सा जाऊँगा दो डीबी के आसपास, ज़्यादा नहीं जाऊँगा, हल्का सा जाऊँगा सुन सुन के।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं ये तो।
देखो फिक्स हो गया। अगर मैं इसको ऑफ करूँ यहाँ पर जाके
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने।
तो वो हूँ हूँ वाली आवाज़ यहाँ पर अभी भी आ रही थी, ठीक है। तो आराम से करना सारी चीज़ें, ध्यानपूर्वक देखना, वीडियो लंबी हो सकती है। मैंने फुल कोर्स बनाया, लोग पैसे लेके इस तरह का आपके लिए कोर्स बनाते हैं, मैं फ्री में वीडियो डाल देता हूँ, ठीक है। ये रिपेयर हो गया सर्जिकल, ठीक है। ये EQ हमने कर दिया, यहाँ बैड फ्रिक्वेंसी काटनी है। बूस्ट करने ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, अच्छा रिकॉर्डेड वोकल है। पहले जो आपके पास बैड फ्रिक्वेंसी उसको आपने काटना है, ठीक है। एक बार मिक्स के साथ सुनते हैं किस तरह से साउंड कर रहा है ये।
आए है बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज ही तो जलते हैं बंदों के।
तो देखा कितना क्लियर अपना वोकल हो गया है, जो अपने पास बॉक्स की तरह साउंड कर रहा था। तो आपने हल्के हल्के डिप देने, ज़्यादा हार्श होने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है, काटने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस तरह ज़्यादा आप नहीं जाओगे तो अच्छा ही होगा, ठीक है। तो ये इस यहाँ पर मैंने इस तरह का डिप इसलिए दिया है क्योंकि ये ज़्यादा ही हार खराश जैसी साउंड थी, तो मैंने चार एक पाँच डीबी का यहाँ पर डिप दिया है, ठीक है। ये हमारा हो गया जो हमने EQ को रिपेयर किया है वोकल को, वो हमने कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट आप बूस्ट करोगे, ठीक है। इसके बाद क्या करोगे, जो आपकी अच्छी फ्रीक्वेंसी है उसको आपने बूस्ट करना होता है। तो आप प्रो क्यू ले सकते हो, इससे बूस्ट कर सकते हो, इक्वलाइजर से बूस्ट कर सकते हो, ठीक है। अच्छी अच्छी फ्रीक्वेंसी होती है जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, जो ह्यूमन रेंज जो मतलब कान सुनते हैं वो अच्छी अच्छी फ्रीक्वेंसी होती है, प्रेजेंस होती है और एक एयर होती है। प्रेजेंस और एयर हम इक्वलाइजर से भी बूस्ट कर सकते हैं, ठीक है। वो होती है 2000 से लेके 4000 से लेके नीचे अपना पूरा 20000 के आसपास ढूंढनी होती है, ठीक है। तो उसको हम इक्वलाइजर से भी ढूंढ सकते हैं, या फिर आपके पास एक प्लगइन आता है, मैं हमेशा इसका यूज़ करता हूँ, एयर का प्लगइन आपके पास आता है, एक फ्री प्लगइन, मैं हमेशा इसका यूज़ करता हूँ, फ्रेश एयर, ठीक है। हमेशा मैं इसका यूज़ करता हूँ, EQ से नहीं करता, क्योंकि ये अच्छी तरीके से जो प्रेजेंस है वो अपने हिसाब से यहाँ पर अच्छे से एक टेक्सचर देता है। क्योंकि प्रेजेंस होती है ना, उससे क्या होता है, जो आपका वोकल होता है अभी डल जैसा लग रहा है ना, अभी डल लग रहा है सुनने में, तो उससे क्या होती है, एक अच्छी सी एयर बूस्ट होती है, खराश जैसी आती है, खराश सॉरी खराश जैसी नहीं, मतलब स्वीटनेस होती है, जैसे क्रिस्प क्रिस्पनेस होती है वोकल में, वो इससे आती है, ठीक है। एक मिड एयर होती है जो मैं बोल रहा हूँ, प्रेजेंस होती है जो, ठीक है, हाई प्रेजेंस होती है जो, और एक होती है एयर, ठीक है। 2000 से लेके 8000 के आसपास जो प्रेजेंस हम बूस्ट करेंगे, 1000 से लेके 8000 के आसपास, मिड से मिड एयर होती है और उसके बाद जो दस के के बाद होती है, बीस के के बीच जो होती है वो एयर होती है, हाई एयर होती है, ठीक है। पहले हम प्रेजेंस बूस्ट करेंगे, मिड प्रेजेंस यहाँ से।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं।
तो देखा जैसे ही मैंने इसको हंड्रेड परसेंट किया और काफ़ी थोड़ा सा हार्शनेस भी आएगी, खराश जैसी भी आएगी वोकल पे, पर काफ़ी एयर बूस्ट होगी, मतलब सॉरी प्रेजेंस बूस्ट होगी और काफ़ी अच्छा सुनने को लग रहा है, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे।
तो ये इतना बूस्ट करना आपने हल्का सा, ताकि टेक्सचर देना एक, मतलब प्रेजेंस आए और एक खूबसूरत वोकल आपके पास, मतलब खूबसूरत वोकल सुनाई दे आपको, ठीक है। तो धीरे धीरे मैं इसको बूस्ट करूंगा जहां मेरे को लगेगा हाँ भाई उतना अमाउंट इसका रखूंगा मैं।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना।
और ये ध्यान रखना आपने, जो भी आप चीज़ कर रहे हो उससे ना आपका जो गेन है वोकल का यहाँ आपके पास दिख रहा है, उससे वो गेन नहीं बनना बढ़ना चाहिए। थोड़ा सा हल्का आधा डीबी एक डीबी का बूस्ट मिले वो सही होता है। सीधा ही उसकी वॉल्यूम नहीं बढ़ानी है आपने, इतना इफेक्ट लगाना है, इतना इफेक्ट लगाना है इस वोकल पे आपने, ताकि इसकी वॉल्यूम ना बढ़े।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते।
जैसे मैंने हंड्रेड परसेंट किया तो यहाँ से इसकी बूस्ट देखो, यहाँ पर गेन भी इसका पुश हो गया, तो हल्का सा आपने रखना है, ये भी ध्यान रखना है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या।
तो यहाँ पर अच्छा लग रहा है छब्बीस या पच्चीस परसेंट, तो ज़्यादा से ज़्यादा बीस परसेंट तक जा सकते हो, हार्डली तीस परसेंट तक। ज़्यादा जाओगे तो बेकार फ्रीक्वेंसी भी बूस्ट हो जाएगी और आपको बाद में कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। अब हम बूस्ट करेंगे एयर, ठीक है, दस हज़ार से ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे।
तो यहाँ से मैं इसको थर्टी परसेंट ही रख रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर अच्छा लग रहा है। इसको ऑफ करते हैं, पहले किस किस तरह साउंड करा था वोकल,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी।
और इसको ऑन करने के बाद
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने।
थोड़ी सी खराश जैसी भी आ रही है, तो ये थर्टी परसेंट काफ़ी ज़्यादा हो गया, इसको कम करूँगा मैं थोड़ा,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी।
ठीक है। ये दो चीज़ें हमने कर दी। अब मिक्स के साथ सुनते हैं, हमेशा मैं साथ में मिक्स के साथ भी सुनता हूँ ताकि अच्छा भी लगना चाहिए मिक्स के साथ वो,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करे ना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे ना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज़ ही तो जलते हैं बंदों के ना।
ठीक है। काफ़ी अच्छा साउंड कर रहा है। तो नेक्स्ट चीज़, जैसे ही आपने यहाँ पर कट किया फ्रीक्वेंसी, बेकार फ्रीक्वेंसी कट की और उसके बाद बूस्ट की, ठीक है, अच्छी फ्रीक्वेंसी। अब इसके बाद क्या होता है, जो सिबिलेंस होती है, एसिस वाली साउंड होती है, उसको आप कंट्रोल करोगे डीएसआर से। तो इसके इमीडिएटली बाद मैं क्या करता हूँ, कंप्रेसर नहीं लेता अभी, डीएसआर पहले मैं रिपेयर करता हूँ वोकल को, डीएसआर लूँगा, वो लूँगा मैं प्रो डी एस टू।
ठीक है। फैब फिल्टर का ही मैक्सिमम मैं इसी से करता हूँ, और आपके पास वेव्स का प्लगइन है तो आप उससे भी कर सकते हो, और फ्री डी एसर आप मिल जाए तो उससे भी कर सकते हो, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना।
तो ये क्या करता है, जहाँ जहाँ छ, छ, छ वाली साउंड आएगी वहाँ पर ये कट कर देगा, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना।
तो इसका थ्रेशोल्ड थोड़ा सा ज़्यादा लूँगा मैं, चालीस के आसपास, थोड़ा सा ज़्यादा, चार पाँच डी बी तक मैं इसको कंट्रोल करूँगा अपनी एसिस की साउंड।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने।
अब मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा बंद करके एक बार सुनाता हूँ आपको।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना।
तो काफ़ी ज़्यादा था, ऑन करके
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना।
जैसे ही एस एस वाली साउंड आ रही है वो यहाँ से कंट्रोल करा। तो यहाँ से मैं रेंज भी सेट करूँगा थोड़ी सी पाँच हज़ार के आसपास, क्योंकि थोड़ा सा खराश ज़्यादा है इसमें।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ, आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना।
तो देखा इमीडिएटली ये डक कर देता है वो जो हार्श वाली फ्रीक्वेंसी है। जब भी आप बूस्ट करो फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ई क्यू से, उसके बाद आपको डी एसर लेना ही लेना है, ठीक है। आपके पास वो एसिस वाली साउंड होगी उसको ये मतलब कंट्रोल करेगा। तो इसके बाद क्या करूँगा मैं, अब इसके बाद आता है अपना ऑटो ट्यून का यूज़ कर सकता हूँ। अब इसके बाद सीधा ही मैं स्टार्टिंग में नहीं करता, पहले फ्रीक्वेंसी को रिपेयर करता हूँ, मतलब वोकल को, तो उसके बाद मैं ऑटो ट्यून, अब सीधा मैं ऑटो ट्यून का यूज़ करता हूँ इसके बाद, ठीक है, क्योंकि मेरे को लग रहा है ऑटो ट्यून यहाँ पर मैं यूज़ करना है मेरे को, ठीक है। तो मैं ऑटो ट्यून लूँगा और मैं यहाँ पर की चूज़ करूँगा। इस सॉन्ग की की है ए शार्प माइनर, ठीक है, ए शार्प मेजर सॉरी।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना, बोलने दो।
तो मैं क्या करूँगा, इसको जो इसकी ट्रैकिंग है वो थोड़ा सा नीचे ले जाता हूँ। जो ट्रैक होता है तो काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रैक करता है, जितना आप ज़्यादा ट्रैकिंग रखोगे इसकी वो ट्रैक अच्छे तरीके से करेगा। ऑटो ट्यून पे अलग से वीडियो बना दूंगा मैं, आप मेरे को कमेंट कर दो।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना।
तो लेटेंसी के लिए मैं इसको यार लो लेटेंसी मोड पे डाल देता हूँ और सोप्रानो से लेकर ऑल्टो टेनर जो अपना रेंज है वो सेट करूँगा।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डर।
थोड़ा फ्लैक्स ट्यून में करूँगा पंद्रह से चौदह परसेंट और ह्यूमनाइज अठारह से बीस परसेंट, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं।
तो इस तरह से आप इसको ट्यून कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर ट्यून कर दिया मैंने, ऑटो ट्यून का यूज़ भी कर दिया, ठीक है। हल्का सा रखना आपने, इस पर अलग वीडियो डालू लाऊंगा मैं। तो आप धीरे से इसको बैक ले जा सकते हो, जितना आपके ज़्यादा आपने वही ज़्यादा वाला इफेक्ट नहीं देना तो आप हल्का इफेक्ट दे सकते हो। धीरे धीरे इसको ऊपर की ओर ले जा ले जा सकते हो, ठीक है, बैक से।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना, हमने किसी से।
वो नेचुरल भी लगना चाहिए, क्योंकि रैप वोकल में ऑलमोस्ट यूज़ होता है, पर कम यूज़ होता है। अगर इस तरह रोबोटिक नहीं लगना चाहिए, आपने रोबोटिक इफेक्ट देना तो आप दे सकते हो अपने हिसाब से जो आपका टेक्सचर है। तो मैं यहाँ पर हल्का सा यूज़ करूँगा इसका,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना। बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो है।
इतना काफ़ी है। तो इसके बाद क्या होगा, इसके बाद मैं क्या करूँगा, कंट्रोल करूँगा वोकल को, ठीक है। कई बार आपका वोकल जो रेंज होती है कई बार हाई गाता है आपका सिंगर, कई बार काफ़ी वर्ड काफ़ी लो होते हैं, तो उसको कंट्रोल करने के लिए क्या यूज़ करते हैं हम, कंप्रेसर। तो इमीडिएटली मैं क्या करूँगा, एक कंप्रेसर का यूज़ करूँगा। तो कंप्रेसर में मल्टीपल टाइम अलग अलग कंप्रेसर का यूज़ करता हूँ, कुछ कोई भी कंप्रेसर का यूज़ कर सकता हूँ मैं। तो मैं वेव्स का भी यूज़ करता हूँ मैं, सी एल ए टू है, और अपना स्टॉक प्लगइन से भी आप कर सकते हो। स्टॉक प्लगइन का एफ ये फ्रूटी कंप्रेसर है, या फिर आपको बहुत सारे कंप्रेसर जो आपका फेवरेट है उससे आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर अभी कंप्रेसर का यूज़ करूँगा, वो करूँगा अपना फ्रूटी कंप्रेसर, स्टॉक प्लगइन से करूँगा। बाकी आप थर्ड पार्टी पे जा सकते हो जो भी आपके पास है। चलो मैं यहाँ पर सी एल ए टू ए से करूँगा, ठीक है, C L A two A mono, ठीक है, इससे करूँगा। ये क्या करता है, आपका नॉर्मल कंप्रेसर है, ठीक है। इसमें एक गेन का नोब होता है, एक पीक रिडक्शन का होता है। ये ऑटोमेटिकली आपका पीक रिडक्शन करेगा, जहाँ जहाँ वोकल आपका हाई जाएगा वहाँ वहाँ ये ऑटोमेटिक डक करेगा, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना।
देखा इसमें जो गेन है पहले से बूस्ट होता है, तो इसको आप डिफ़ॉल्ट कर सकते हो। स्टार्टिंग से डिफ़ॉल्ट पे मैं फुल रीसेट कर दूंगा इसको। तो गेन देखो यहाँ से पहले चालीस पे था, ये तीस पे आला, नॉर्मल गेन यहाँ पर रख दिया है। नहीं तो ये कई बार क्या करता है, ऑटोमेटिक गेन बढ़ा देता है अगर आपके पास है, ठीक है। तो गेन ये पहले से सेट इतना है,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हम।
हल्का हल्का लूँगा मैं यहाँ से पाँच या छः डीबी का यहाँ पर गेन रिडक्शन लूँगा। धीरे से इसको पीक रिडक्शन को ऊपर लेके लाऊंगा मैं।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने।
जैसे मैंने हंड्रेड पे गया तो जैसे देखो काफ़ी ज़्यादा हार्श इसमें बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव कंप्रेशन यहाँ पर यूज़ हो गया।
आए हैं बाबे अभी बहुत आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
धीरे धीरे बैक लाऊंगा
बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज़ ही तो जलते हैं, बंदों के नाम लेके रोज़ ही उछलते हैं, शब्द आते मुंह में मैं बोल देता बाबे सारे काम।
तो इतना काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरह आपने सुन सुन के इसको चेक करना है, ठीक है। तो इतना काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से गेन नहीं बढ़ाता मैं। तो इसके बाद क्या करूँगा, मैं एक और कंप्रेशन का यूज़ करता हूँ, वो है आर बॉक्स, बहुत ही अच्छा कंप्रेसर है। तो इसके बाद मैं क्या करता हूँ, आर बॉक्स का यूज़ करता हूँ। ये क्या करता है, आपके जो वोकल्स को वो फ्रंट में लाएगा, ठीक है। इसके बाद इमीडिएटली मैं क्या करूँगा, आर बॉक्स लूँगा अपना रेजोनेंस का R box, R box, R box mono, ठीक है, इसको मैं लूँगा यहाँ पर। ये सिंपल नॉब है, यहाँ से सिर्फ इसको खींचना पड़ता और ये फ्रंट में ले आता आपके वोकल को। अब पहले मैं इसको बंद करता हूँ सी एल ए को, टू ओ को, और इसको मैं यहाँ पर देखता हूँ पहले कितनी रेंज तक हमारा वोकल था।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
पंद्रह के आसपास था। जो हमने कंप्रेशन किया पाँच छः डी बी का, अब कहाँ पर पहुँच गया है अपना गेन
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही
इक्कीस के आसपास है। अब क्या करूँगा मैं वापस यहाँ से इसको बूस्ट करके यहाँ से खींच के इसको, इसका गेन आगे तक बूस्ट करूँगा। ये कंप्रेसर प्लस गेन भी आपका मतलब वोकल को सामने फ्रंट में लाएगा। ये आपने ध्यान से देखना है यहाँ पर।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते।
देखा, जैसे ही मैंने इसको खींचा वैसे ही जैसे वोकल देखो किस तरह से फ्रंट में आ गया। तो इसका यूज़ मैं हल्का सा करूँगा, पंद्रह के आसपास वापस अपना गेन, मेकअप गेन इस वाले कंप्रेसर से बढ़ाऊंगा, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज ही तो जलते हैं।
तो देखा कितना आपका जो वोकल है वो फ्रंट में आ गया, ठीक है। इसको बंद करूँ मैं तो
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है,
ऑन करके,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने।
तो किस तरह से इसने वोकल को देखो फ्रंट में ला लिया। अगर मैं सारे मिक्स के साथ सुनूं, इसको ऑफ करके किस तरह अपना वोकल साउंड करा था,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने।
इसको ऑन करके
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं।
तो देखो किस तरह से वोकल जो है फ्रंट में आ गया, ठीक है। तो जो मेरा मैक्सिमम टाइम है इसी तरह से वोकल प्रोसेसिंग करता हूँ। पहले ई क्यू लेता हूँ, इसको रिपेयर करता हूँ, ठीक है। फिर नेक्स्ट लेता हूँ फ्रेश एयर, थोड़ा सा एयर बढ़ा देता हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा एयर यहाँ पर आ गया तो इसको हल्का कम कर दूंगा, थोड़ा सा खराश आपको। तो आपने ध्यानपूर्वक इसको प्रैक्टिस करनी है इस पे ऊपर, और मतलब सोच समझ के एक फोकस करके वोकल को मिक्स करना है, ठीक है। साथ साथ में सुनना है मिक्स के साथ। तो डी एस एल लेता हूँ, उसके बाद इमीडिएटली जब भी आप बूस्ट करो उसके बाद डी एस एल लो, ऐसी वाली साउंड कंट्रोल करेगा। फिर ऑटो ट्यून मैं लेता हूँ, ऑटो ट्यून से वोकल ट्यून करता हूँ। फिर कंप्रेसर की बारी आती है तो दो, हमेशा मैं दो कंप्रेसर का यूज़ करता हूँ। एक कंप्रेसर से गेन रिडक्शन करता हूँ, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ से किया। तो गेन रिडक्शन मैं कई बार आपको बता देता हूँ, यहाँ पर फिर से बताता हूँ, जो कंप्रेसर में कई बार लोगों को दिक्कत आती है कंप्रेसर को किस तरह समझे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हर बार बोलता हूँ, पहले आपने देखना अपना जो आपका वोकल की रेंज है वो कहाँ तक जा रही है, ठीक है। पीक है कितनी हाई जा रही है और कितनी लो जा रही है।
आए हैं बाबे
सॉरी कहाँ गया, इसको ऑफ करता हूँ मैं।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
पंद्रह पे जा रहा है हाईएस्ट आपका पीक।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना।
अब इसके बाद देखना नीचे कहाँ तक जा रहा है, ठीक है। उसका नीचे वाला जो सबसे क्वाइटेस्ट वर्ड है जहाँ पर सिंगर थोड़ा आराम से गा रहा है, नीचे तक कहाँ तक जा रहा है, कितना गैप आ रहा है, पंद्रह से लेकर नीचे इसमें बीच में कितना गैप आ रहा है,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं।
और पंद्रह से चौबीस के बीच जा रहा है, ठीक है, सबसे नीचे चौबीस के बीच जा रहा है। तो मैं क्या करूँगा, पंद्रह से चौबीस के बीच कितना, मतलब छः डीबी का इसका छः या सात डीबी का गेन रिडक्शन करूँगा। पंद्रह में से अगर सात डीबी का क्या, पंद्रह सात बाईस, तो मैं इसको क्या करूँगा, इसकी रेंज है जो बाईस के आसपास, इक्कीस के आसपास इसको रखने की कोशिश करूँगा इस कंप्रेसर से, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज ही तो जलते हैं, बंदों के नाम लेके रोज ही उछलते हैं, शब्द आते मुंह में मैं बोल देता।
तो यहाँ पर ये दिखा देता है कितना आपके पास एग्रेसिव ये कंप्रेसर कर रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा अग्रेसिव भी नहीं जाना, आपका थोड़ा बहुत आपने बीच में गैप रखना है, ठीक है। पंद्रह से चौबीस के बीच का गैप था, ऐसे नहीं कि आपने चौबीस तक ही इसको रख लिया, तो क्या होता है आपके वर्ड्स क्लियर नहीं सुनाई देंगे। तो उसके बीच में मतलब दो या तीन डीबी का थोड़ा सा फ्लैक्चुएट उसकी रेंज होनी चाहिए ताकि वो नेचुरल साउंड करे और अच्छा सुनने को लगता है, ओवर कंप्रेस नहीं करना है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना,
तो यहाँ पर अच्छी तरीके से अपने पास कंप्रेस हो गया है। तो नेक्स्ट कंप्रेसर लेता हूँ मैं सीधा, इसको वॉल्यूम से क्या करता हूँ, उसका मेकअप गेन मैं नेक्स्ट कंप्रेसर से लेता हूँ, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने।
ठीक है। इसके बाद अब मेरे को इसमें सैचुरेशन का ज़रूरत उतनी नहीं है, अच्छे से वोकल रिकॉर्ड हुआ है तो आप यहाँ पर सैचुरेशन भी ले सकते हो इसके बाद, ठीक है। सैचुरेशन, आप सैचुरेशन आपके पास जो भी प्लगइन है, तो मैं जो सैचुरेशन लेता हूँ वो लेता हूँ वेव्स का क्रामर टेप सैचुरेशन, और या फिर मैं लेता हूँ फै फिल्टर का सैटर्न, या फिर मेरे पास वन नॉब शायद हो सकता है, one knob saturator, one knob, one knob आपके पास वन नॉब फ्री है सॉफ्ट ट्यूब का, शायद मैंने इसमें इंस्टॉल नहीं कर रखा इस वाले इसमें, तो उसको ले सकते हो आप। इसके बाद आपने जब आपको लग रहा है कि आपके वोकल में पंच नहीं है, हार्मोनिक्स ऐड करना, थोड़ा सा वार्मथ ऐड करनी है, तो आप सैचुरेशन का यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर क्रामर टेप लूँगा, कहाँ गया कहाँ गया, तो सैचुरेशन के तौर पे मैं लेता हूँ यहाँ पर, चलो यहाँ पर मैं एबे रोड का सैचुरेटर ले लेता हूँ, ठीक है, मोनो सैचुरेशन, ठीक है, इसको ले लेता हूँ मैं, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
तो देखो इसने क्या कर दिया, एकदम आपके जो वोकल्स को है उसको आगे की ओर पुश कर दिया और काफ़ी ब्राइट जैसे आपके वोकल लग रहे हैं। तो यहाँ पर मैं मिक्स नॉब के साथ खेलता हूँ उसके, ठीक है, ज़्यादा नहीं, अग्रेसिव नहीं करूँगा मैं, थोड़ा सा, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हम।
तो थोड़ा सा इसका मिक्स नॉब मैं जो है दस पंद्रह परसेंट रखने की कोशिश करता हूँ ताकि वो ज़्यादा खराश भी नहीं आए, इसमें हार्श नहीं हो।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते।
बंद करके
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ।
ऑन करके,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
तो देखा जैसे ही मैंने सैचुरेशन लिया तो उसमें जो एक पंच था वार्म जैसी आ गई, एक पावरफुल जैसा पंच जैसा आ गया वोकल में।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने
तो देखा किस तरह फ्रंट के की ओर इसने पुश कर दिया वोकल को, ठीक है। तो सैचुरेशन एक्स्ट्रा हार्मोनिक्स आपके वोकल्स में ऐड कर देता है, ठीक है।
आए हैं बाबे
मेरे को लग रहा है कि यहाँ पर थोड़ा सा ज़रूरत है सैचुरेशन की, थोड़ा सा वो पंच नहीं आ रहा, थोड़ी सी जो ग्लू होता है ना वोकल वो नहीं हो रहा, थोड़ा खिल के बाहर नहीं आ रहा, थोड़ा वार्मथ नहीं आ रही उसमें, ठीक है। इसके इसके साथ देखो किस तरह से वार्मथ आ गया, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले।
ठीक है। तो यहाँ पर जो मेरा एयर है वो काफ़ी मतलब खराश जैसी अभी भी है वोकल में, तो यहाँ लग रहा है मेरे को कि यार थोड़ा सा एयर का ना जो प्रॉब्लम है, तो मैं क्या करूँगा एयर को यहाँ से कम करूँगा, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं ये तो हेटर है बाबे।
तो इतना सही लग रहा है। तो देखो ये भी आपने ध्यान रखना है कि आपका जो एयर है वो ज़्यादा नहीं खराश की तरह नहीं जाना चाहिए वोकल, और अच्छी तरह से सुनाई देना चाहिए, ठीक है। तो इतना मैंने कर दिया, सैचुरेशन भी हो गया। तो मैं सैचुरेशन के बाद क्या करता हूँ, इक्वलाइज़र ज़रूर लेता हूँ एक, ठीक है। उसमें हाइज में काट देता हूँ, ठीक है। हाइज और लो से मतलब वो क्या करता है सैचुरेशन आपके लोज में जो होता है एक्स्ट्रा हार्मोनिक्स ऐड करेगा, तो मतलब उसमें लोज भी ऐड हो जाएगी, हाइज भी ऐड हो जाएगी, ठीक है। समझ जाया करो यार थोड़ा, कई बार मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ खुद ही बोलते बोलते। तो मैं यहाँ पर प्रो क्यू लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखना जैसे मैं सैचुरेशन को ऑफ करता हूँ ऑन करता हूँ, तो हमेशा आपने ये ध्यान रखना सैचुरेशन के बाद इक्वलाइज़र ज़रूर लेना, कई बार ये लोज भी बूस्ट कर देता है हाइज भी, ठीक है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते
देखा यहाँ पर थोड़ा सा लो इसने ऐड कर दिया है, पहले से था सॉरी। अब इसमें अगर मैं यहाँ पर इक्वलाइज़र लूँगा, अब देखो
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लोज भी है, तो इसको मैं वापस 80 हर्ट्ज़ के आसपास काट दूंगा,
अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेट।
है बाबे हमसे रोज ही तो
ठीक है। और यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा ले लूँगा इक्वलाइज़र,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने
तो अच्छा साउंड कर रहा है देखो वोकल।
वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क।
पर यहाँ पर आपको लग रहा है जो एस वाली साउंड है अभी भी विजिबल है, तो आप क्या कर सकते हो, डबल डी का यूज़ भी यहाँ पर कर सकते हो। ऐसा वो हिचकाना नहीं है कि यार डबल डी एक डी एस तो मैंने यूज़ कर लिया, अब मेरे वो एस एस वाली साउंड और है। तो यहाँ क्या करूँ मैं, एक और डी एस का यूज़ यहाँ पर मैं और करूँगा, क्योंकि वो एस वाली साउंड है काफ़ी विजिबल हो गई है, क्योंकि कई बार सैचुरेशन की वजह से भी आपकी एस एस वाली साउंड विजिबल हो जाती है। तो यहाँ पर मैं इमीडिएटली मेरे को लग रहा है कि देखो आप सुनने को आपको लग जाएगा कि यहाँ पर ऐसी वाली साउंड काफ़ी ज़्यादा हार्शनेस विजिबल है, उसको मैं कंट्रोल करूँगा।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से।
आपको लग रहा है देखो सैचुरेशन के बाद जो खार्श थोड़ी खराश वाली साउंड है वो और विजिबल है, हो गई है, तो ये भी ध्यान रखना आपने। अब आप सोचोगे कि यार इसको कैसे कंट्रोल करें, तो आप डबल डीएसआर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर दो डीएसआर का यूज़ कर सकते हो। दूसरा डीएसआर लूँगा मैं और यहाँ पर मैं सिर्फ जो एसिस वाली साउंड है उसको कंट्रोल करूँगा, जो यहाँ पर आ रही है इक्वलाइजर में आप देखोगे।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
यहाँ देखो, यहाँ पर जो है
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले।
आठ हज़ार से लेके
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना।
आठ हज़ार से ऊपर ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी, तो इसको डिलीट करके मैं क्या करूँगा, डीएसआर पे जाऊँगा और यहाँ से जो फ्रीक्वेंसी है वो रेंज सेट करूँगा। यहाँ पर ऑडिशन पे ऐड करूँगा,
किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही
तो इस तरह मैंने सेट कर दी फ्रीक्वेंसी यहाँ से आठ हज़ार से लेके, ठीक है। अब इसको मैं ऑन करूँगा, अब देखना आपने सुनना वो कंट्रोल हो गई है फ्रीक्वेंसी।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो।
अगर इसको ऑफ करूँ मैं
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने कि
तो देखा कितना ये इसने क्लियर कर दिया। तो आपको ये पता होना चाहिए कि यार मेरे को प्रॉब्लम क्या क्या आ रही है, फिर से उसको कंट्रोल करूं। ऐसे नहीं कि किसी से देख लिया आपने इसने ये प्लगइन उठा के पटक रहा है यहाँ पर और क्या इसका मतलब बन रहा है वो नहीं, मैं भी इसको देख के वोकल चैन फॉलो करूँ। आप फॉलो कर सकते हो पर उसको सीखो भी साथ में, ठीक है। तो मैं धीरे धीरे देखो सभी प्लगइन को बंद करूँगा और आपको धीरे धीरे देखो वोकल में कितनी यहाँ पर किस तरह से मैंने वोकल को कंट्रोल किया और कौन कौन सी फ्रीक्वेंसी किस तरह से, और मेरे को लगा कि ये वाली करने की ज़रूरत है इस वोकल में, वही मैंने किया, ठीक है। इस तरह आपने ध्यान से समझना है, उसके बाद पहले एनालाइज करना है वोकल को, उसके बाद आपको ईजिली पता लगेगा, अपने कानों को ट्रेंड करना है, ठीक है। मैं मिक्स के साथ धीरे धीरे एक एक चीज़ को ऑन करूँगा। पहले मैं सोलो में ऑन करता हूँ, आपके पास किस तरह से फ़र्क हुआ। पहले मैं इसको ऑन करता हूँ यहाँ से, फिर एक एक प्लगइन कर को ऑन करके आपको सुनाता हूँ क्या क्या फ़र्क पड़ा है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे हमसे रोज़ ही तो जलते हैं, बंदों के नाम लेके रोज़ ही उछलते हैं, शब्द आते मुंह में मैं बोल देता बाबे सारे, काम से काम रख तू क्यों आ रहा है बीच हमारे, नशे पानी छोड़ कर मैं आ गया हिप हॉप में बाबे, काम अपना चलेगा अब सबसे टॉप। कई भाई मेरे साथ खड़े कई तो नहीं, कई तो मतलब ही निकालते सही तो नहीं, मेरे साथ रहकर मुझे कहते सही तो नहीं, मैं भी हंस कर।
तो देखा किस तरह से आपका जो वोकल की परफॉर्मेंस है किस तरह से खिल के वोकल बाहर आ गया, ठीक है। तो ये था जो मेरी प्रोसेसिंग थी। अब पूरे मिक्स के साथ इसको सुनते हैं किस तरह का साउंड कर रहा है। इसको ऑफ करूंगा पहले पूरे मैं अपनी चेन को,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोल।
अब ऑन करके, ठीक है, पूरी प्लगइन चैन को ऑन करके,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना, बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं, हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता ये क्या ही बोलते हैं, ये तो हेटर है बाबे।
ठीक है, ये मेरी जो प्लगइन चैन है, प्रोसेसिंग चेन है जो अपनी, जो हर टाइम मैं इस तरह से यूज़ करता हूँ। तो ये आप इसी तरह से आप इसको फॉलो कर सकते हो, पर सीखने के लिए फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लियरली आपको बताया कि मैं किस तरह से अपने जो वोकल है उसको ट्रीट करता हूँ अलग अलग तरीके से। नेक्स्ट वीडियो आएगी रिवर्ब वगैरह और इसमें कलर्स वगैरह किस तरह ऐड कर सकते हैं रिवर्ब के रिवर्ब के थ्रू, और जो स्टीरियो किस तरह अपना जो ये वोकल है उसको थोड़ा सा फैला किस तरह से स्टीरियो वाइड सा बना सकते हैं उसको, और रिवर्ब का यूज़ कैसे करें, डिले का यूज़ नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। एक बार दोबारा से रिवीजन आपको मैं बता देता हूँ किस तरह से आपने करना है। तो सबसे पहले प्रो क्यू से हमने क्या किया, जो बैड फ्रीक्वेंसी थी उसको हमने काटा, ठीक है। बैड फ्रीक्वेंसी को यहाँ से काटा, ठीक है, ज़्यादा कट नहीं देना, ज़्यादा एक या दो डीबी का कट देना यहाँ से अपने जो चार पाँच सौ तक, ठीक है। उसके ऊपर आप तीन डीबी या चार डीबी तक जा सकते हो, ऊपर ऊपर जैसे जाओगे ना आप उस हिसाब से आपको इसको ट्रीट करना है, ठीक है। नेक्स्ट हमने क्या किया, बैड फ्रीक्वेंसी काटी, उसके बाद बूस्ट किया, ठीक। आप इक्वलाइजर से भी बूस्ट कर सकते हो, ये फ्रेश एयर है, फ्री है, इससे अच्छी तरह से बूस्ट होता है। तो मैंने दस परसेंट प्रेजेंस बूस्ट की, कौन से वाली, यहाँ पर, यहाँ से यहाँ वाली फ्रीक्वेंसी, ठीक है, दो हज़ार से लेके अपनी एक हज़ार से लेके पाँच हज़ार के आसपास जो प्रेजेंस होती है, अच्छी फ्रीक्वेंसी होती है, जिससे मतलब एक मक्खन की तरह साउंड आती है वोकल में। और उसके बाद यह इससे एयर बूस्ट की, कौन सी वाली फ्रीक्वेंसी, इक्वलाइजर पे जाएंगे, इसके बाद दस हज़ार के बाद ये वाली फ्रीक्वेंसी यहाँ से भी बूस्ट कर सकता था मैं इस तरह से, ठीक है, दस हज़ार आठ हज़ार के बाद, ठीक है, इस तरह से बूस्ट कर सकता था, पर मैंने प्लगइन का यूज़ किया, ठीक है। इस प्लगइन से ये किया हमने, इससे ये रिजल्ट मिला। और उसके बाद हमने कंट्रोल की एसिस वाली साउंड, हमेशा याद रखना जैसे आप बूस्ट करो उसके बाद डीएसआर का यूज़ ज़रूर करना आपने, ठीक है। एसिस कंट्रोल किए, उसके बाद हमने क्या किया, ट्यून किए अपने वोकल, ऑटो ट्यून लेके वोकल की स्केल वगैरह चूज़ करके उसको ट्यून किया हमने, ठीक है। उसके बाद क्या किया, आपको पता है डायनेमिक्स जो होते हैं वोकल के, कई बार वोकलिस्ट ऊंचा गाता है, कई बार पीक ऊपर जाती है, कई बार नीचे जाती है, ठीक है। तो उस उस को कंट्रोल करने के लिए हमारे को क्या होता है, एक लेवल में लाने के लिए कंप्रेसर का यूज़, तो हमने यहाँ पर कंप्रेसर का यूज़ किया, गेन रिडक्शन किया पाँच से छः डीबी, किस तरह किया यहाँ पर देखा हमने कितना आप बीच में वोकल और उसके बीच में गैप आ रहा था, हाईएस्ट पीक कितना जा रहा था, लोएस्ट कितना, उसके बीच को हमने मेंटेन करके कंप्रेस किया ताकि पाँच छः डीबी, ठीक है। एक कंप्रेसर से फिर मैंने दूसरा कंप्रेसर क्या किया, इस कंप्रेसर से मैंने आपका कंप्रेस किया, दूसरा कंप्रेसर लिया मैंने आर बॉक्स, इससे क्या किया मैंने अपने जो मेकअप गेन है उसको यहाँ से बूस्ट किया। आपके पास जो कंप्रेसर है उसी से मेकअप गेन यहाँ मैंने यहाँ से बूस्ट नहीं किया, आप के पास अगर वहीं से बूस्ट करना चाहते हो सिंगल कंप्रेसर से, तो आप उससे भी कर सकते हो। दूसरा कंप्रेसर से मैंने क्या किया, यहाँ से गेन बूस्ट किया इसका, सॉरी कहाँ चला जाता है दूसरा कंप्रेसर, यहाँ से मैंने छः डी का जो गेन रिडक्शन हुआ था, मेकअप गेन यहाँ से बढ़ाया मैंने, ठीक है। और उसके बाद मैंने क्या किया, सैचुरेशन यूज़ किया। मेरे को लग रहा था मेरा वोकल थिन कर रहा है, थोड़ा सा वार्मथ ऐड होनी चाहिए, पंच आना चाहिए वोकल में, तो मैंने हल्का सा सैचुरेशन लिया। तो आपके पास जो भी सैचुरेशन है उसके साथ खेलिए आप। तो मैंने हल्का सा इसका बीस या इक्कीस परसेंट इसको रखा है, ठीक है। और ज़्यादा नहीं करना, उससे आपका वोकल फट सकता है। तो एक्स्ट्रा कहीं भी आपने बैकग्राउंड वोकल के लिए आप इसका एक्सट्रीम यूज़ कर सकते हो, ठीक है। वो भी हमारे पास आ गया है। तो उसके बाद मैंने इक्वलाइज़र क्यों लिया, इसलिए लिया क्योंकि सैचुरेशन के बाद जो अपने लोज वगैरह है वो भी बूस्ट हो जाती है, एक्स्ट्रा चीज़ें इसमें ऐड हो जाती है। उसको मैंने यहाँ पर इस तरह से लो कट किया, ठीक है। कितना, अस्सी डीबी के आसपास, अस्सी के आसपास, हर्ट्ज़ के आसपास और सौ के आसपास, जितना अपना एम्पलीट्यूड था वोकल का, सॉरी रेंज थी। और उसके बाद मैंने हाइज भी थोड़े से काटे, क्योंकि क्या पता सैचुरेशन के बाद थोड़े से हाइज भी बूस्ट हो जाते हैं। सैचुरेशन का काम आपको पता है कि आपको उसमें एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसी बूस्ट कर देता है, हार्मोनिक्स। तो उसके बाद मैंने एक, मेरे को क्या लगा यार, थोड़ा जो सैचुरेशन लिया था मैंने, उससे जो मेरी हाइज यहाँ पर थोड़ी सी बूस्ट हो गई थी, एच खराश जैसी इसमें ऐड हो गई थी, तो मैंने क्या किया, उसको कंट्रोल करने के लिए एक डीएसआर और ले लिया, डबल डीएसआर का यूज़ किया और रेंज मैंने यहाँ से सेट की, कहाँ पर मेरी फ्रीक्वेंसी बेकार थी वो मैंने चेक की यहाँ पर जाके, जैसे कि आपको मैंने पीछे बताया। तो उसके बाद मैंने यहाँ से उसको भी कंट्रोल कर दिया और उसके बाद मेरा वोकल सारा साउंड अच्छा करने लग गया। अगर आपको लग रहा है कि इसके बाद भी कुछ करने की ज़रूरत है तो आप उसको एक चीज़ यहाँ पर ले जा सकते हो, ठीक है। और एक बात हमेशा याद रखना, ऑन ऑफ करके जब भी आप प्रोसेस करो, ऑन ऑफ करके यहाँ से भी ऑन ऑफ करना है कि क्या फ़र्क पड़ रहा है, और एक बार पूरे मिक्स के साथ भी अपना वोकल सुनना है। I hope आपको समझ आ गया होगा। ये फुल कोर्स मैंने बना रखा था, क्लियरली मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप कर सकते हो और किस तरह वोकल मिक्सिंग आप प्रोफेशनली तरीके से कर सकते हो। और ये वीडियो डिटेल में थी, जिस तरह मैं यूज़ करता हूँ, मैं करता हूँ हर बार अलग अलग वोकल पे इसी तरह से मैं यूज़ करता हूँ। वो अलग बात है कि कई बार मेरे पास इक्वलाइज़र दूसरा होता है, पर मेरे को उससे भी वही कंट्रोल करता हूँ मैं, ठीक है। कई बार आप बोलते हो कि सूद टू के ऊपर वीडियो बनाओ, तो सूद टू के ऊपर में वीडियो मैं ले आऊँगा। तो आजकल जो ट्रेंडिंग मतलब चला हुआ है, जो कम इक्वलाइज़र वगैरह, जो सूद टू है, वो उससे आप कंट्रोल कर सकते हो, अपनी बेकार फ्रीक्वेंसी उससे कंट्रोल कर सकते हो। काफ़ी हद तक आप उससे मतलब अपना वोकल को प्रोफेशनली साउंड करा सकते हो एक ही प्लगइन से, ठीक है। उसके उसकी तरह मैं भी उसका यूज़ करता हूँ। एक प्योर क्यू आता है, प्योर ई क्यू, वो आता है सोनेबल का, उसका यूज़ मैं हर बार करता हूँ, ठीक है। उस पर भी अलग वीडियो मैं डिटेल में ले आऊँगा। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, जो मैं आपकी फ्रीक्वेंसी मैंने यहाँ इस इक्वलाइज़र से यहाँ पर इस तरह से करी, तो काफ़ी हद तक ये सिंगल ई क्यू वो वाली चीज़ अपने पास कर देता है, फ्रीक्वेंसी भी आपके पास कट कर देता है और अपनी हाइज वगैरह भी बूस्ट कर देता है। तो इसमें सीधा यहाँ पर रिकॉर्ड का बटन है, हमेशा मैं स्टार्टिंग में इसका यूज़ करता हूँ रिपेयरिंग के लिए, पर आपको समझाना था, अगर आपके पास नहीं है तो इक्वलाइजर से आप रिपेयर कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से प्ले करता हूँ,
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना। बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क।
तो ये इक्वलाइज देखो ऑटोमेटिक इक्वलाइज आपके पास कर देता है, कहाँ से बूस्ट करने की ज़रूरत है। सूद टू की तरह सेम ये आपके पास रिएक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसकी रेंज जो है वोकल की वो करूँगा, यहाँ से मैं सीधा ही अस्सी के आसपास इसको रखूँगा और ऊपर वाली रेंज बीस के आसपास, बाकी मैं इसको अपने हिसाब से सेट करूँगा, ठीक है। तो एक एक ही इक्वलाइज़र से मेरा जो बेकार चीज़ें वो देखो यहाँ पर ग्राफ में आपको दिख रहा होगा कहाँ से इसने बूस्ट किया है, कहाँ से डक किया है, कहाँ से बूस्ट करने की ज़रूरत है। तो इस तरह से ये आपके पास बूस्ट कर देगा। तो डायनेमिक इस तरह से आप हंड्रेड परसेंट रखूँगा तो
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरे।
तो ये देखो डायनेमिकली ऑटोमेटिक ही खुद ही इसमें बैड फ्रीक्वेंसी काट रहा है और ऊपर बूस्ट भी कर रहा है साथ में, ठीक है।
आए हैं बाबे अभी बहुत कुछ है करना, आगे बढ़ते जाना हमने किसी से ना डरना। बोलने दो बोलने वाले क्या ही बोलते हैं हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता।
तो देखो कितना चेंज इसमें आ गया है। तो कई बार मैं क्या करता हूँ, स्टार्टिंग में इसका यूज़ कर लेता हूँ। बाकी आपके पास अगर कुछ नहीं है तो इस तरह से सीखो, इक्वलाइजर का यूज़ करो। जैसे जैसे मैंने सारी वोकल चैन यहाँ से आप कॉपी कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है। अलग अलग वोकल पे अलग अलग तरीके की प्रोसेसिंग होती है, पर आप तीन चीज़ आप याद रखना। पहला इक्वलाइजर, आपने बैड फ्रीक्वेंसी काटनी है, दूसरी बूस्ट करनी है, वो तो हर टाइम आप हर वोकल में करोगे। डीएसआर का यूज़ भी हर वोकल में होगा, हार्श फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करने के लिए, एसिस वाली फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करने के लिए। ऑटो ट्यून आप हर ट्यून तो करोगे आप वोकल को, ये भी हर वोकल चैन में आएगा। कंप्रेसर, कंप्रेसर भी हर वोकल में चैन में आपको करना है। और उसके बाद सैचुरेशन, सैचुरेशन अगर आपके पास ज़रूरत है तभी आप करो। अब थोड़ा हल्का सा मैं हर वोकल में सैचुरेशन का यूज़ करता हूँ ताकि थोड़ा पंच आए वोकल में। तो उसके बाद सैचुरेशन के बाद आपने इक्वलाइज़र लेना ही है हंड्रेड परसेंट, क्योंकि बूस्ट करता है बेकार फ्रीक्वेंसी। और डीएसआर आपको लग रहा है कि दूसरे डीएसआर की ज़रूरत है तो आप दूसरा डीएसआर ले सकते हो। तो I hope clear आपको हो गया होगा। तो काफ़ी ज़्यादा ही लंबा लेक्चर हो गया क्योंकि मैंने फुल कोर्स बनाना था एडवांस मिक्सिंग पे, कमेंट करते रहते हैं, तो मैंने तीन वीडियो बना दिए वोकल पे। स्टार्टिंग में मैंने सिर्फ सिल्क प्लगइन पे बनाई थी, उससे मैं कंट्रोल करता हूँ किस तरह से एक ही प्लगइन से आप उसका ओवरव्यू करा था, रिव्यू किया था मैंने। नेक्स्ट वीडियो बनाई थी मैंने स्टॉक प्लगइन पे, जिसने नहीं देखी तो इससे पिछले वाली वीडियो आप दे सकते हो। और ये थी एडवांस, जो आपके थर्ड पार्टी प्लगइन से आप कंट्रोल कर सकते हो, किस तरह से साउंड प्रोफेशनली करा सकते हो, ठीक है। स्टॉक प्लगइन पिछले वीडियो वो जाके देख लो जिनके पास नहीं है थर्ड पार्टी, और जिनके पास थर्ड पार्टी है वो ये वीडियो देख लो। और इसी के इसी में आपको पता है कि आपके पास अलग अलग ई क्यू हो सकते हैं, तो सेम काम सबका ही है, इक्वलाइजर का सेम काम है। जिस तरह मैंने सभी बताया, आप दूसरे दूसरे इक्वलाइजर और कंप्रेसर का यूज़ कर सकते हो अलग अलग। सभी कंप्रेसर और ई क्यू का अलग टेक्सचर आता है वोकल के ऊपर, तो आप हर टाइम सेम प्रोसेसिंग कर सकते हो तो करो, नहीं तो आप किसी और इक्वलाइज़र का यूज़ करो, किसी और कंप्रेसर का यूज़ करो। तो इस तरह आप अपने एक, एक वोकल को ट्रीट कर सकते हो। ये ऐसा नहीं है कि अभी मैंने इसको फाइनल कर दिया, ठीक है। तो आप ऐसा कई बार क्या होता है, अच्छा सुनने को लग जाता है, कई बार आप आधे घंटे का ब्रेक लो, ईयर ब्लीडिंग हो सकती है, आधे घंटे बाद और आओ, आपको लग रहा है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर ख़राब लग रही है, तो और ज़्यादा ट्वीक करो इसको, ठीक है, अपने हिसाब से। बस यही था इस वीडियो में, फुल कोर्स मैंने लाया था। आई होप आपको समझ गए होंगे। नेक्स्ट टाइम आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। और नेक्स्ट वीडियो आएगी reverb delay, back to back video आएगी, किस तरह से परफेक्ट डिले लगा सकते हो आप टाइमिंग के हिसाब से, ताकि वो अपने जो आपका वोकल है उसको आपस में क्लैश ना करे, ओवरलैप ना करे, किस तरह से उसको परफेक्ट हम लगाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई। पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून।